नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल एग्जाम किंग पर बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जीके के टॉप फोर्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और डियर स्टूडेंट्स, सभी से रिक्वेस्ट है कि प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपका जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चले। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिएगा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? विश्व की संसार की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो राइट आंसर होगा option B Valentina Tereshkova. Option B यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए सेकंड देखिएगा, बाल दिवस कब मनाया जाता है? बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन सी चौदह नवंबर यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी चौदह नवंबर। चलिए नेक्स्ट है, नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी इलाहाबाद में। कहाँ पर है? इलाहाबाद में है, तो ऑप्शन डी इलाहाबाद यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, कोलकाता नगर की स्थापना कब हुई थी? कोलकाता नगर की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर का ऑप्शन बी 1690 ईस्वी में कोलकाता नगर की स्थापना हुई थी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, काला पर्वत कहाँ पर स्थित है? काला पर्वत कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी भूटान में। याद रखिएगा जो काला पर्वत है वो भूटान में स्थित है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट जरूर कीजिएगा, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो राइट आंसर का ऑप्शन ए यमुना। गंगा की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो यमुना है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा कौन सी है? विश्व की संसार की जो सबसे प्राचीन लिखित भाषा है वह कौन सी है? तो राइट आंसर का ऑप्शन सी सुमेरियन है, तो ऑप्शन सी सुमेरियन यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, इंडिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? इंडिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम सबसे पहले किसने किया? तो राइट आंसर का ऑप्शन बी यूनानियों ने। किसने किया था? यूनानियों ने किया था, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था किस अधिनियम के तहत की किया गया था? मुसलमानों के लिए पृथक अलग, पृथक मीन्स अलग निर्वाचन की व्यवस्था किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए 1909 अधिनियम, ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट है, 180 डिग्री देशांतर रेखा को कब अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया? 180 डिग्री देशांतर रेखा को कब अंतर्राष्ट्रीय तिथि माना गया? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी आठ सौ चौरासी ईस्वी, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? प्रथम पहले फील्ड मार्शल कौन थे? तो राइट आंसर का option A general Manekshaw, option A यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है? राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है? तो राइट आंसर का ऑप्शन सी अनुच्छेद 123, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रथम विश्व कप हॉकी का आयोजन कब किया गया था? प्रथम विश्व कप हॉकी का आयोजन कब किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकहत्तर, nineteen seventy one, option C यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। याद रखिएगा प्रथम विश्व हॉकी कप का जो आयोजन किया गया था वो 1971 ईस्वी में किया गया था, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो राइट आंसर का ऑप्शन ए हॉकी से है। किससे है? हॉकी से है, तो ऑप्शन ए हॉकी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, भारत में कितनी समाचार एजेंसियां हैं? भारत में कितनी समाचार एजेंसियां हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फाइव। कितनी है? पांच है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर पहला हमला कब हुआ था? वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर जो पहला हमला हुआ था वो कब हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 11 सितंबर 2001 में, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर का ऑप्शन सी 1936 ईस्वी में। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 ईस्वी में हुई थी, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर का ऑप्शन सी 27 सितंबर को। पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत में पहली बार आईएएस की परीक्षा कब हुई थी? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी 1950 में हुई थी, 1950 में हुई थी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, प्रोफेसर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी? कल्पना चावला की जो मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी? तो ऑप्शन बी 2003, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा 2003।
नेक्स्ट है, उड़ीसा राज्य बिहार से कब अलग हुआ था? जो उड़ीसा राज्य है वो बिहार से कब अलग हुआ था? तो राइट आंसर का ऑप्शन ए 1936 ईस्वी में। ऑप्शन ए 1936 यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म की स्थापना कब हुई थी? डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए, बौद्ध धर्म की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी छठी शताब्दी में। ऑप्शन डी छठी शताब्दी डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई थी? इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सातवीं शताब्दी में। इस्लाम धर्म की जो स्थापना हुई थी ना वो सातवीं शताब्दी में हुई थी, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? विश्व का, संसार का जो सबसे बड़ा प्रायद्वीप है वो कौन सा है? तो राइट आंसर होगा option A Arab. Option A Arab यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना कब हुई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 1973 ईस्वी में, 1973 ईस्वी में प्रोजेक्ट टाइगर की है जो स्थापना हुई थी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का, संसार का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का, संसार का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो राइट आंसर रहेगा option B London. Option B London dear students यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक निर्यात किस देश का होता है? भारत में जो निर्यात होता है वो किस देश को होता है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यूएसए को। याद रखिएगा, भारत में सबसे अधिक निर्यात किसको होता है? यूएसए को होता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यूएसए। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में सबसे अधिक आयात किस देश से होता है? पहले हमने निर्यात के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे भारत में जो सबसे अधिक आयात होता है वो किस देश से होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चीन से। किससे होता है? चीन से होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, सूचना के अधिकार का प्रयोग सर्वप्रथम किस राज्य में किया गया? सूचना के अधिकार का प्रयोग सर्वप्रथम किस राज्य में किया गया? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी राजस्थान में। कहाँ पर किया गया था? राजस्थान में किया गया था, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, पंचायती राज लागू करने की सिफारिश किस पंचवर्षीय योजना के तहत की गई? पंचायती राज लागू करने की सिफारिश किस पंचवर्षीय योजना के तहत की गई? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दूसरी। ऑप्शन बी दूसरी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, लोकसभा के किस अनुच्छेद के तहत भंग किया जा सकता है? लोकसभा को लो, जो लोकसभा है उसको किस अनुच्छेद के तहत भंग किया जा सकता है? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी अनुच्छेद पिचासी, आर्टिकल 85 के तहत लोकसभा को क्या किया जा सकता है? भंग किया जा सकता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, पूरे भारत को कितने क्षेत्रीय प्रांतों में बांटा गया है? पूरे भारत को कितने क्षेत्रीय प्रांतों में बांटा गया है? तो राइट आंसर का ऑप्शन सी फाइव में। ऑप्शन सी फाइव यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत में एसटीडी सेवा कब प्रारंभ हुआ? भारत में जो एसटीडी सेवा था वो कब प्रारंभ हुआ था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1960 ईस्वी में। ऑप्शन सी 1960 यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने दी थी? शिवाजी को जो राजा की उपाधि दी थी वो किसने दी थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी औरंगजेब ने। ऑप्शन डी औरंगजेब यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पुराने निवासी किसे माना जाता है? भारत का सबसे पुराना निवासी किसे माना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा option A Negrito. Option A यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, कमेंट जरूर कीजिएगा। कुंडा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? कुंडा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो right answer option B Tamil Nadu में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। तो ऑप्शन बी तमिलनाडु यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, पहली बार प्रस्तावना में संशोधन किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? पहली बार प्रस्तावना में संशोधन किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? तो राइट आंसर का ऑप्शन ए बयालीसवां, फोर्टी टू ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी किस दिन होती है? सूर्य और पृथ्वी के बीच जो न्यूनतम दूरी होती है वो किस दिन होती है? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी तीन जनवरी को। ऑप्शन डी तीन जनवरी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी किस दिन होती है? सूर्य तथा पृथ्वी के बीच जो अधिकतम दूरी होती है वो किस दिन होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चार जुलाई को। याद रखिएगा, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी चार जुलाई को होती है। तो ऑप्शन बी डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। तो डियर स्टूडेंट्स ये थे आज के आपके टॉप फोर्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और साथ में अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक डियर स्टूडेंट्स जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।